मुझे आज भी वो दिन्याद है बिसंबर की ठंड गीली सी सड़क सड़क पे मानो दो लिफाफे उड़ रहे थे फासा के देखा तो देखा दो चोटे से पिल्ले थे जोपनी मा को बेचैनी से ढूंट रहे थे वो दो बच्चे जिनका नाम पालक और मेथी हमारी छोटी सी दुनिया का सबसे पहला अंश बने तीन कमरों का था वो घर जिसमें बस दो थे निगरान और बिजली पानी लापता ना था कोई सामान धीरे धीरे घर बड़ा होता गया और कितने सारे अंश जुड़ते रहे दुनिया ने भी काफी साथ दिया और हम उमीदों संग उड़ते रहे वो तीन कमरों का घर तीन हजार गच का महल बन गया खुश्यों का ठिकाना कीचर का कमल बन गया पर आज आज उस महल में दो गच जमीन भी न बचे सरकों पे आज भी तो कितने पालक में थी जैसे अंश मर रहे है अब क्या क्या करें अब जो सफर दो कुत्तों से शुरू हुआ था वो धाईसों पे जाके थमसा क्यों गया है उधारी सरकों चीर रही है रोस मदद का हाथ भी रुकसा गया है बस बची है तो एक उम्मीद एक आखरी उम्मीद कि कोई आए और कहे कि हम तुमारे साथ है आगे बढ़ो कुत्ते क्या बिल्ली, गधे, पंची, नदिया सब को अपना अश बनाओ पर वो साथ है का एक कैम्पिन जिसमें तस दिन में दस लोगों ने में दिल्चस्पी ना दिखाई चश्मा पहनी और देखिए क्या ये जानवर ये डिजर्व करते है देखिए कैसे आपका अपना प्यारा अर्थलिंग्स ट्रस्ट आज सिम्मट के रह गया है जाए एक आखरी उम्मीद अर्थलिंग्स ट्रस्ट को देदीचे दोनेट कीजिए कोल्स बनाईए हर इंसान अगर दस दस अजार रुपया भी रेस करके देगा लोगों से तो हम बहुत जल्दी इस कैम्पिन को पूरा कर लेंगे लेकिन आपके मन में इच्छा होनी चाहिए बचा लीजिए बचा लीजिए वो एक मात्र जरिया जिसने उम्मीद और आकात दोनों से ज़ादा बढ़के काम किये हमारे इंपैक्ट गुरू लिंप पे जाईए और वहां डूनीट कीजिए शेयर कीजिए लोगों के साथ क्योंकि जब आप शेयर करेंगे तो बोखुत सारे लोगों तक वो पहुंचेगा जो काम हम अकेले नहीं कर सकते वो आप भी अकेला नहीं कर पाएंगे हमें आपसट की जरूरत है इन जानुआरों को आपकी जरूरत है क्या आपको हमारी जरूरत है यह आपको डिसाइड करें